अगर आपके पास कंप्यूटर या laptop है और उसमें screenshot लेना चाहते हैं तो आज की इस video में तीन सबसे आसान तरीका बताने वाले हैं, जिसकी मदद से बड़े ही आसानी से अपने कंप्यूटर या laptop की screenshot ले सकते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी video अपलोड करूं आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहला तरीका, अभी देखिए मेरे डेस्कटॉप पर एक वर्ड डॉक्यूमेंट है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। हम चाहते हैं कि इस वर्ड डॉक्यूमेंट के फुल स्क्रीन का screenshot लें, तो उसके लिए सिंपली क्या करना है, अपने कीबोर्ड से Windows plus print scan key को एक साथ प्रेस करना है। जैसे ही एक साथ प्रेस करेंगे फुल स्क्रीन का screenshot ले लेगा। ये आपको दिखाई कहाँ देगा, तो उसके लिए अपने कंप्यूटर या laptop में दिस pc या माई कंप्यूटर को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको एक पिक्चर नाम का ऑप्शन मिलेगा, इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको एक screenshot नाम का फोल्डर मिलेगा, इसको ओपन करना है। यहाँ पर देखिए जो हमने screenshot अभी लिया हुआ था यहाँ पर आ चुका है और जितने भी screenshot आप लेंगे यहीं पर शो होगा। चलिए आप दूसरा तरीका जानते हैं। तो उसके लिए अपने कीबोर्ड से Windows plus shift plus S को एक साथ प्रेस करना है। जैसे ही प्रेस करेंगे आपके सामने एक snipping tool ओपन हो जाएगा। इसमें आप चार तरीका से screenshot ले सकते हैं, जिसमें पहला है रेक्टेंगुलर मोड, दूसरा है प्रीफॉर्म मोड, तीसरा है विंडोज मोड और चौथा है फुल स्क्रीन मोड। अगर आप इस snipping tool को क्लोज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप क्लोज भी कर सकते हैं। अगर आप रेक्टेंगुलर मोड को सेलेक्ट करते हैं तो किसी भी पार्टिकुलरली एरिया का screenshot ले सकते हैं। अगर आप प्रीफॉर्म मोड को सेलेक्ट करते हैं तो इस तरीका से आप screenshot ले सकते हैं। अगर आप विंडोज मोड को सेलेक्ट करते हैं और कहीं भी डिस्प्ले पर क्लिक करते हैं तो फुल स्क्रीन का screenshot ले सकते हैं। अगर आप फुल स्क्रीन मोड को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर भी आप फुल स्क्रीन का screenshot ले सकते हैं। चलिए अब तीसरा तरीका जानते हैं। तो उसके लिए स्टार्ट मेनू यानी विंडोज की को प्रेस करना है और सर्च करना है snipping tool और इसे सेलेक्ट करके ओपन कर लेना है। जिस भी मोड में screenshot लेना चाहते हैं उस मोड को सेलेक्ट कर लेना है। तो उसको सेलेक्ट करने के लिए इस एरो पर क्लिक करना है और यहाँ हम यहाँ पर रेक्टेंगल मोड को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया गया नो डिले। अगर आप नो डिले को सेलेक्ट करते हैं तो बिना कोई देर के screenshot ले सकते हैं। अगर आप यहाँ पर स्निप इन थ्री सेकेंड पर क्लिक करते हैं तो थ्री सेकेंड देर के बाद screenshot ले सकते हैं। मैक्सिमम यहाँ पर दस सेकेंड दिया गया है। हम यहाँ पे नो डिले को सेलेक्ट करते हैं। screenshot लेने के लिए यहाँ पर प्लस आइकन दिया गया है, इस पर क्लिक करना है और आप इस तरह से screenshot ले सकते हैं।
अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ से आप कुछ लिख सकते हैं। अगर आप कुछ हाईलाइट करके लिखना चाहते हैं तो यहाँ इस ऑप्शन पर क्लिक करके लिख सकते हैं। अगर इसको मिटाना चाहते हैं तो इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप मिटा सकते हैं। बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आप यूज कर सकते हैं। जो भी screenshot लेंगे आप क्लिपबोर्ड के हिस्ट्री में सेव हो जाएगा और वहाँ से आप डायरेक्टली पेस्ट भी कर सकते हैं। तो उसको कैसे ओपन करेंगे, तो उसको ओपन करने के लिए विंडोज प्लस we को एक साथ प्रेस करना है, क्लिपबोर्ड की हिस्ट्री ओपन हो जाएगा। जो भी screenshot को पेस्ट करना है उसको यहाँ पर सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा।
इस तरह से आप बड़े ही आसानी से अपने कंप्यूटर या laptop में screenshot ले सकते हैं। अगर आपको यह video pasand aaya है तो लाइक कीजिए, अगर चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर मन में कोई डाउट या कन्फ्यूजन हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं।